जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं कंप्यूटर जीके क्लास में। जी हाँ, सेशन शानदार होने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो आप लोगों को सबसे पहले मिले। जैसा कि बता दूं, यह क्लास इंपॉर्टेंट होने वाली है पटवारी एग्जाम की दृष्टि से, एसएससी जीडी की दृष्टि से, और भी जितनी एमपी की एग्ज़ाम है या ऑल इंडिया लेवल की एग्ज़ाम है उनकी दृष्टि से यह जो वीडियो है इम्पोर्टेंट होने वाला है। जैसे कि आप सभी साथियों को मालूम है कि कंप्यूटर जीके की जो क्लास है वो सभी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण होती है। चलिए, तो प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए वो यहाँ पे मैं चर्चा करने वाला हूँ। जैसे कि पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, एचटीएमएल का उपयोग। किसका उपयोग? एचटीएमएल का उपयोग निम्न के निर्माण के लिए किया जाता है। सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए एचटीएमएल क्या है। एचटीएमएल क्या है? एक लैंग्वेज है। क्या है? एक लैंग्वेज, कंप्यूटर लैंग्वेज है। क्या है? कंप्यूटर लैंग्वेज है, भाषा। ओके, इसका फुल फॉर्म क्या होता है एचटीएमएल का? अक्सर एग्जाम में पूछता है आप लोगों को एचटीएमएल का फुल फॉर्म, तो आपको ध्यान रखना है हाइपर टेक्स्ट। क्या है? हाइपर टेक्स्ट। टी का मतलब टेक्स्ट, एम का मतलब मार्कअप, मार्कअप लैंग्वेज। ओके, क्या है? Hyper text markup language, HTML का फुल फॉर्म होता है। और इसका उपयोग किसके लिए किया जाता है तो ध्यान रहना चाहिए आपको, इसका उपयोग किया जाता है वेब पेज के निर्माण में। किसके निर्माण में? वेब पेज के निर्माण में किया जाता है। एक बार फिर से बता दूं, इसका सही उत्तर होगा वेब पेज के निर्माण में किया जाता है। ओके, चलिए बढ़ेंगे आगे। ये बार बार एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ओके, इनका रिवीजन अगर आपने कर लिया तो समझ लो कंप्यूटर के कोई भी क्वेश्चन आपसे मिस नहीं हो सकते। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है प्राइवेट नेटवर्क को, प्राइवेट नेटवर्क को बाहरी हमले से बचाने वाली क्रियाविधि खालिस्तान कहलाती है। प्राइवेट नेटवर्क को बाहरी हमले से बचाने वाली क्रियाविधि खालिस्तान कहलाती है। तो ये आप लोगों की कहलाती क्या? फायरवॉल। क्या कहलाती है? फायरवॉल कहलाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
आगे आप लोगों का क्वेश्चन है, आप एक वर्कबुक की तीन प्रतियों को कैसे प्रिंट कर सकते हो? बहुत बढ़िया और शानदार क्वेश्चन। ओके, आप <clears throat> किसी भी चीज़ की फोटोकॉपी निकाल रहे हो, आपके पास एक डॉक्यूमेंट है, ठीक है, एक डॉक्यूमेंट है, एक वर्कबुक है, इसकी तीन प्रति आप लोगों को निकालना है, कॉपी निकालना है तीन, इसी प्रकार की तीन और कॉपी निकालना है। तो आप क्या करोगे, प्रिंट, प्रिंट के लिए क्या ऑप्शन दोगे? तो देखिए यहाँ पे, ओके, इसके लिए ऑप्शन आप लोगों को क्या देना होगा, मेनू से प्रिंट पर क्लिक करें और प्रतियों की संख्या वाले टेक्स्ट बॉक्स में क्या टाइप करना पड़ेगा, तीन टाइप करना पड़ेगा। सीधा सा और सिंपल सा ऑप्शन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आप लोगों का क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2007, किसमें? एम एस वर्ड 2007 में प्रिंट प्रीव्यू मेनू में, कौन से मेनू में? प्रिंट प्रीव्यू मेनू में निम्न में से कौन सी कमांड उपलब्ध नहीं होती? जूम, प्रीव्यू, पेज सेटअप। देखिए प्रिंट प्रीव्यू मेनू की बात कर रहा है वो, है ना, एम एस वर्ड 2007 में। तो ये तीनों के तीनों ऑप्शन अवेलेबल होते हैं, जूम भी होता है, प्रीव्यू भी होता है और पेज सेटअप भी होता है, लेकिन पैराग्राफ ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है। ये अक्सर पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, पैराग्राफ नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, computerscience के सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों को प्रिपेयर करवा दिया जाएगा। चलिए, एक स्टोरेज लोकेशन में डाटा रखने की प्रक्रिया खालिस्तान कहलाती है। रीडिंग, कंट्रोलिंग, हैंडशेकिंग, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राइटिंग। क्या कहलाती है? राइटिंग कहलाती है, ठीक है। अगर कोई डाटा आप जो है रख रहे हो किसी लोकेशन पे, तो वो क्या कहलाएगी? वो रीडिंग, वो क्या कहलाएगी? राइटिंग कहलाएगी, ठीक है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन देखिए, स्टैंडर्ड कीबोर्ड, कीबोर्ड का नाम तो आपने सुना ही होगा, जो कंप्यूटर में आप लोग इस्तेमाल करते हो, ठीक है। स्टैंडर्ड कीबोर्ड में क्या पूछा है आप लोगों को? फंक्शन कुंजियों की संख्या खाली स्थान होती है। तो ये सभी को मालूम है कि कितनी होती है, बारह होती है। एफ वन से लेके एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक, एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का क्या आएगा इस तो अगला है एम ए सी एड्रेस खालिस्तान बिट होता है। M S C address Khalistan bit होता है तो इसमें होता है 48, कितना 48 बिट होता है। और बता दूं आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कीजिएगा एम एस सी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का क्या है गाइस, खालिस्तान कुकीज को ट्रांजिएंट कुकीज के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आप लोगों की आ जाती है सेशन कुकीज। कौन सी सेशन कुकीज को ट्रांजिएंट कुकीज के नाम से भी जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर्स की मूल भाषा जिसमें बाइनरी डिजिटल शून्य और इकाइयों की लम-, लंबा शामिल होता है खालिस्तान कहलाता है। चलो एक बार क्वेश्चन रिपीट कर देते। कंप्यूटर्स की मूल भाषा जिसमें बाइनरी डिजिटल शून्यों और इकाइयों की लंबाई शामिल होती है खालिस्तान कहलाता है। तो ये क्या कहलाता है? मशीन लैंग्वेज। मूल भाषा मशीन लैंग्वेज कहलाता है। नेक्स्ट आप लोगों का है एम एस एक्सेल में वर्कशीट डेटा का चित्रात्मक निरूपण किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? तो गाइस ये किया जाता है आपका चार्ट के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? चार्ट के द्वारा किया जाता है। आपने देखा होगा अगर आप किसी भी चीज़ को चित्र के द्वारा दर्शाना चाहते हो एम एस एक्सेल में तो वो आप उसमें किसका इस्तेमाल करते हो? चार्ट का इस्तेमाल करते हो। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपका क्या है गाइस, एम एस वर्ड फाइल के लिए एक्सटेंशन निम्न होता है। गुड। एम एस वर्ड फाइल के लिए एक्सटेंशन क्या होता है ये तो आपको भी पता होगा, D O C X docs. Okay, dot इस प्रकार से होता है। देखिए मैं लिख देता हूँ, okay, D O C X small में ये डॉट सामने बना होता है, डॉट डॉक्स। ओके, उसके बाद फाइल का नाम होता है, ठीक है, सामने जो भी फाइल होगी आप 1 2 3 4 या एक्स्ट्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है लेन का विस्तृत रूप क्या है? तो लेन का विस्तृत रूप आपको बता दूं क्या होता है, local area network. Local area network. एक लेन होता है, एक मेन होता है, ठीक है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। चलिए नेक्स्ट आप लोगों का क्वेश्चन है कितने बाइट एक गीगाबाइट के बराबर होता है? ओके, यानी कितने बाइट वन गीगाबाइट के बराबर होता है, वन जीबी के बराबर होता है, ये आप लोगों को पूछ रहा है। तो ये आप लोगों का उत्तर होगा कितना, दो पे तीस बाइट, दो पे तीस की घात बाइट आप लोगों का होता है एक गीगाबाइट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है आप लोगों का, चलिए एक्सेल में Q R one, Q T R one, Q T R two, Q T R three निम्न का उदाहरण है एक्सेल में। ये उदाहरण आपका किसका है, सीरीज का उदाहरण है, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन आप लोगों का क्या आएगा इस यहाँ पे, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट 2007 में निम्न में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी डॉक्यूमेंट में से किसी भाग को कट करने के लिए प्रयोग प्रयुक्त होती है? एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में 2007 में निम्न में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी बोल रहा है, शॉर्टकट कुंजी डॉक्यूमेंट में से किसी भाग को कट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट है, इसमें से हमको कुछ भाग कट करना है इतना, तो उसको सिलेक्ट करेंगे हम और उसके बाद क्या दबाएंगे हम, शॉर्टकट कुंजी कंट्रोल प्लस एक्स, तो ये भाग जो है वो हट जाएगा, रिमूव हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस एक्स कुंजी का इस्तेमाल किया जाता है, शॉर्टकट कुंजी है ये, ठीक है। किसी डॉक्यूमेंट को अगर हमको कॉपी करना है तो कंट्रोल प्लस सी भी दबाते हैं हम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हाँ आगे आप लोगों का है क्वेश्चन। चलिए, आस्की एक कोडिंग सिस्टम है जो खालिस्तान विभिन्न कैरेक्टर प्रदान करता है। तो ये करता है कितना, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस कैरेक्टर्स प्रदान करता है। इसका फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आस्की का फुल फॉर्म अक्सर एग्जाम में आप लोगों को पूछा जाता है, आस्की, ठीक है। वो वाली आस्की नहीं है ये, ये आस्की एक कोडिंग सिस्टम है जिसका एक फुल फॉर्म होता है। ओके, मैं बता दूंगा, तो ये आप, आपके लिए होमवर्क है। ओके, मैं तो बता देता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, वर्ड डॉक्यूमेंट यानी एम एस वर्ड 2007 में निर्दिष्ट लोकेशन में सेव करने के लिए आपको ऑफिस बटन में खाली स्थान पर क्लिक और सेलेक्ट करना होता है। तो ये आप लोगों का क्या आ जाता है, सेव एस। वर्ड डॉक्यूमेंट को निर्दिष्ट लोकेशन में सेव करने के लिए आपको ऑफिस बटन में खाली स्थान पर क्लिक करना पड़ता है। अगर आप किसी <clears throat> proper जगह में आप लोकेशन में सेव करना चाहते हो डाटा अपने, यानी अपने जो अपने अनुसार एक फोल्डर में सेव करना चाहते हो, आपने अलग से अपना फोल्डर बना के रखा हो, हो सकता है my personal document कह के, तो उसमें सेव करना चाहते हो, तो आप क्या करोगे, सेव एस का ऑप्शन क्लिक करोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आप लोगों का क्या है, एमएस वर्ड में सेलेक्टेड टेक्स्ट पर अलाइन सेंटर का इस्तेमाल करने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है? अलाइन, अलाइन करने के लिए, ओके, अलाइन सेंटर। देखिए यहाँ पे अलाइन सेंटर का मतलब क्या है, देखिए एमएस वर्ड में जैसे आप लोगों ने कुछ टाइपिंग किया है, ओके, इस प्रकार से देखिए ये, ये आप लोगों का है एमएस वर्ड का पेज खुला हुआ। यहाँ पे एक लाइन आपने टाइप किया, दूसरी लाइन इस प्रकार से नीचे टाइप किया। अब इसको आप सेंटर में लाना चाहते हो तो आप किसका इस्तेमाल करोगे, अलाइन सेंटर का। उस ओके, उसी की शॉर्टकट कुंजी यहाँ पे आप लोगों को पूछा है क्वेश्चन में। अलाइन सेंटर का अगर इस्तेमाल करोगे आप तो क्या होगा, ये लाइन आपकी जहाँ थी वहाँ रहेगी और बीच में आ जाएगी, बीचों बीच में बढ़िया सेंटर में आ जाएगी ये आप लोगों की नीचे वाली लाइन, ताकि डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को देखने में अच्छा लगे। ओके, चलिए तो इसका सही उत्तर आप लोगों का क्या हो जाएगा, कंट्रोल ई हो जाएगा। ठीक है, कंट्रोल ई हमको सेलेक्ट करना पड़ेगा, शॉर्टकट कुंजी उपयोग करना पड़ेगा। नेक्स्ट आप लोगों का क्वेश्चन है, जब हम किसी फाइल को केवल डिलीट कुंजी का उपयोग कर डिलीट करते हैं तब फाइल खाली स्थान में चले जाती। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, सबको मालूम है, रिसाइकल बिन में, कहाँ रिसाइकल बिन में चला जाता है। अगर आप लोगों ने कोई डाटा डिलीट करते हो, कोई फाइल डिलीट करते हो तो वो आप लोगों को कहाँ चले जाता है, कंप्यूटर में रिसाइकल बिन में। अगर वापस अगर डाटा को पाना चाहते हो तो रिसाइकल बिन से प्राप्त कर सकते हो। ये एक आप लोगों के पास अलग से ऑप्शन होता है डाटा को दोबारा प्राप्त करने का, डिलीट करने के बाद। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, स्प्रेडशीट का निर्माण करने और फॉर्मेट करने के लिए प्रयुक्त होने वाला एक टूल है। स्प्रेडशीट का निर्माण करने और फॉर्मेट करने के लिए, तो ये आप लोग अगर स्प्रेडशीट या किसी प्रकार का डॉ-, डॉक्यूमेंट अगर आप तैयार कर रहे हो तो वो आप लोगों को माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के द्वारा बनाया जाता है। ठीक है, चलिए तो गाइस यह थे कंप्यूटर जीके साइंस के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। फिर इसी प्रकार की क्लास लेके आप लोगों के लिए हाजिर रहेंगे। जैसे कि सारे एग्जाम की दृष्टि से कंप्यूटर जीके, कंप्यूटर साइंस के question very very IMP, most IMP होते हैं। और अभी तक जितने भी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हो, चाहे वो पटवारी हो, रेलवे हो, एसएससी हो या अदर एग्जाम, सबके लिए, सबके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो आप लोगों को सबसे पहले मिले। Thank you guys.